हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rojgar Malik चैनल पर। दोस्तों आज हम आपके लिए भारत छोड़ो आंदोलन जुलाई 1942 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। दोस्तों इसके दो पार्ट हम पहले ही करा चुके हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट तीन क्वेश्चन नंबर इकतालीस से। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार करके कहाँ भेजा गया था? कैंप जेल में, हजारीबाग जेल में, भागलपुर जेल में, बांकीपुर जेल में। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी बांकीपुर जेल में। 9 अगस्त 1942 को गांधी तथा अन्य सभी प्रमुख नेताओं को बंदी बना लिया गया। गांधी जी और सरोजिनी नायडू को पूना के आगा खां महल में नजरबंद रखा गया और कांग्रेस कार्यकारी समिति के सदस्यों पंडित जवाहरलाल नेहरू, अब्दुल कलाम आजाद, गोविंद बल्लभ पंत, डॉक्टर प्रफुल्ल चंद्र घोष, डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया, डॉक्टर सैयद महमूद, आचार्य कृपलानी को अहमदनगर किले में रखा गया। कांग्रेस कार्यकारी समिति के सदस्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बम्बई नहीं आए थे, अतः उन्हें पटना में ही गिरफ्तार कर पटना बांकीपुर जेल में नजरबंद रखा गया। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 42। भारत छोड़ो आंदोलन के संदर्भ में महात्मा गांधी कहाँ बंदी बनाए गए थे? बम्बई में, मद्रास में, कोलकाता में, नई दिल्ली में। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बम्बई में। बम्बई के पूना में आगा खां पैलेस में जो है ना जल नजरबंद करके रखा गया था। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 43। भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को कैद किया गया था। यरवदा मंदिर में, नैनी जेल में, अहमदनगर के किले में, आगा खां पैलेस में। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी आगा खां पैलेस में, पूना में जो है इनको रखा गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 44। महात्मा गांधी तथा उनके सहयोगियों की 1942 में हुई धरपकड़ से बिहार में बहुत दंगे हुए। इसमें रेल सेवा पूर्ण रूप से ठप हो गई। इसमें अधिकतम प्रभावी जिला कौन सा था? मुंगेर, गया, पटना और शाहबाद। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मुंगेर में। रेल पटरी उखाड़ने की सबसे ज़्यादा घटनाएं जो है बिहार में हुई थी। इससे सर्वाधिक प्रभावित जो जिला था वो मुंगेर था। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 45। जयप्रकाश नारायण को राष्ट्रीय स्तर के नेता की पहचान किस संदर्भ में मिली? भारत छोड़ो आंदोलन, कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना, भूदान आंदोलन, उनको कांग्रेस कार्यकारिणी समिति का सदस्य बनाया जाना। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन के कारण ही जयप्रकाश नारायण को राष्ट्रीय स्तर के नेता की पहचान मिली थी। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 46। निम्नलिखित नेताओं में से किसने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों को संगठित किया? जे बी कृपलानी, राम मनोहर लोहिया, अच्युत पटवर्धन, जयप्रकाश नारायण। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी जयप्रकाश नारायण। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण जो है हजारीबाग के सेंट्रल जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों को संगठित करने में लग गए थे। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 47।
भारत छोड़ो आंदोलन से लोगों को जागृत करने में तथा साहस दिलाने में सफलता मिली। तो सही हो जाएगा, लोगों को जागृत करने और साहस दिलाया गया था भारत छोड़ो आंदोलन के द्वारा, इसको याद रखेंगे। करो या मरो का नारा लोगों के मन में प्रवेश कर गया, तो सही हो जाएगा, करो या मरो का नारा लोगों के मन में प्रवेश कर गया था या लोग इससे जागृत हुए थे। दोनों ही कथन आपस में संबंधित है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए का स्पष्टीकरण है, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 48। नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं जिनमें एक कथन ए और दूसरा कारण आर दोनों ध्यानपूर्वक पढ़े हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन से पृथक रहा, तो सही हो जाएगा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो था वो 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन से बिल्कुल अलग था। इसका विचार था कि इस आंदोलन में भारत की स्वतंत्रता में देरी हो, तो स्वतंत्रता की देरी से इसका कोई संबंध नहीं था, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए सत्य है परंतु आर असत्य है, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 49। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। भारत छोड़ो आंदोलन के परिणाम स्वरूप कांग्रेस और मुसलमान अंग्रेज के प्रति समान घृणा के कारण एक दूसरे के नज़दीक आ गए थे, तो ये सही हो जाएगा, मुस्लिम लीग तथा ब्रिटिश सरकार दोनों ही कांग्रेस से घृणा करते थे, जिस कारण वे एक दूसरे के नज़दीक आ गए थे। जिन्ना ने ब्रिटिश सरकार के पक्के सहयोगी की तरह कार्य किया और मुसलमानों को 1942 के कांग्रेस आंदोलन से दूर रहने के लिए कहा, तो ये तो ये भी सही हो जाएगा, जिन्ना ने जो है मुस्लिम लीग को 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन से दूर रहने के लिए कहा था। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए का स्पष्टीकरण है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 50। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अरुणा आसफ अली किस भूमिगत क्रियाकलाप की प्रमुख महिला संगठक थी? सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत छोड़ो आंदोलन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 51। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के साथ अरुणा आसफ अली जुड़ी थी? सेम रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारत छोड़ो आंदोलन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 52। निम्नलिखित में से किस एक आंदोलन के साथ अरुणा आसफ अली जुड़ी थी? Same repeat question, Bharat Chhodo Andolan. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 53। नीचे कुछ स्थानों की सूची दी गई है, उनका नाम उल्लेख कीजिए जहां भारत छोड़ो आंदोलन में समांतर सरकारों की स्थापना की गई थी। बलिया में, सतारा में, हजारीबाग में, मेरठ में। समांतर सरकारों की स्थापना बलिया में, सतारा में और मिदनापुर में की गई थी। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, 1 और 2। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल के मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ बयालीस। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1942। 1942 में मिदनापुर जिले में जातीय सरकार या समांतर सरकार की स्थापना की गई थी, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में समांतर सरकार की स्थापना की गई थी? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, बलिया में। बलिया में जो है समांतर सरकार की स्थापना की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 56।
निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस एक जनपद में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समांतर सरकार की स्थापना की गई थी? तो इनमें से हो जाएगा ऑप्शन सी बलिया में। रिपीट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तावन। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कनकलता बरुआ नामक एक कन्या ने जनता का एक जुलूस निकाला और पुलिस की परवाह न करते हुए थाने में घुसने के प्रयास में गोली खाई। यह घटना किस स्थान की है? सोनितपुर, मिदनापुर, कोरापुर, गोहपुर। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी गोहपुर। कनकलता बरुआ का जन्म 1924 में असम में हुआ था। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गोहपुर पुलिस थाने पर तिरंगा फहराने के दौरान पुलिस गोलाबारी में शहीद हो गई थी। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। भारत छोड़ो आंदोलन भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की पराकाष्ठा थी, तो सही हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के पश्चात शक्ति का हस्तांतरण की प्रक्रिया की खोज समय का तकाजा थी, तो ये भी सही हो जाएगा। समय का तकाजा थी पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का स्पष्टीकरण है, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उनसठ। भारत छोड़ो आंदोलन के उपरांत सी राजगोपालचारी ने दी वे आउट नामक पंपलेट जारी किया। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रस्ताव पंपलेट में था? ब्रिटिश भारत तथा भारतीय राज्यों में प्रतिनिधित्व को मिलाकर एक युद्ध सलाहकार परिषद की स्थापना, तो इसका कोई वर्णन नहीं था। केंद्रीय कार्यकारी परिषद का इस प्रकार पुनर्गठन की गवर्नर जनरल तथा कमांडर इन चीफ के अतिरिक्त अन्य सभी सदस्य भारतीय नेता हों, तो इसका वर्णन भी नहीं था। केंद्रीय तथा प्रांतीय विधानमंडलों के 1945 के अंत में नए चुनाव कराए जाएं तथा संविधान निर्माण करने वाले निकायों को यथासंभव शीघ्र आयोजित किया जाए, तो इसका वर्णन भी नहीं था। संवैधानिक गतिरोध का हल, तो ये सही हो जाएगा। दी वे आउट नामक पंपलेट में जो है संवैधानिक गतिरोध का हल दिया था, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ। ऑपरेशन रूबिकॉन वह कूट शब्द था जिसे भारत में ब्रिटिश सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस संदर्भ में प्रयोग किया जाना था? जेल में गांधी जी का आमरण अनशन, जयप्रकाश नारायण की गतिविधियां, गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी की सहभागिता, उपरोक्त में से कोई नहीं। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, जेल में गांधी जी का आमरण अनशन। आगा खां पैलेस में कैद के समय महात्मा गांधी के स्वास्थ्य में आमरण अनशन के कारण तेजी से गिरावट आ रही थी। चिकित्सकों के परामर्श पर भारत में ब्रिटिश सरकार द्वारा विचार किया गया कि अगर गांधी जी मर जाते हैं तो बम्बई सरकार प्रांतीय सरकारों के पास रूबिकन कूट शब्द भेज देगी। तो इसको याद रखेंगे दोस्तों। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आगे भी इसी तरह की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।